अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ dahi phulki की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और इसको मैं आपको दो तरह से बनाना बताऊंगी जो कि टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती हैं। आपको जो भी टेस्ट कन्वीनियंट लगे आप उस तरह से अपनी dahi phulki तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर मैं दो तरह की dahi phulki बनाने जा रही हूँ। एक dahi phulki हम तड़के वाली बनाएंगे, दूसरी dahi phulki हम khatti meethi बनाकर तैयार करेंगे जो कि टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनती हैं दोनों ही। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं झटपट से बनकर तैयार हो जाने वाली dahi phulki हमने कैसे तैयार करी है। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले आधा किलो दही ले लिया है। अब मैं इसको अच्छे से फेंट रही हूँ जिससे इसमें किसी भी तरह का लंप ना रहे। अब मैंने इसमें आधा टीस्पून नमक ऐड किया है। इसी के साथ मैं इसमें एक टीस्पून काला नमक ऐड कर रही हूँ। अब मैंने इसमें डेढ़ टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें ऐड करी हैं। अब मैंने इसमें एक टेबल स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड किया है। इसके बाद मैंने इसमें एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं आधा कप दूध ऐड कर रही हूँ इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट करने के लिए। दूध की जगह आप इसमें पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस मैंने इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद दो अलग बाउल्स में इसको डिवाइड कर दिया है। तड़के वाली dahi phulki में मैं एक टीस्पून कूटा हुआ लहसुन ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें तीन table spoon fresh fine chop किया हुआ धनिया ऐड कर रही हूँ। अब इसको मैं एक साइड रख दूंगी, दूसरी तरफ हम फुल्की का बैटर तैयार कर लेते हैं। तो इसके बैटर के लिए मैंने एक बाउल में एक कप बेसन ले लिया है, उसमें मैंने दो टीस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर दिया है। अब इसमें मैंने एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें ऐड करी हैं, एक टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून ही ज़ीरा ऐड किया है। अब मैंने इसमें आधा टीस्पून नमक ऐड किया है और एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर ऐड किया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ मैंने इसमें दो पिंच बेकिंग सोडा ऐड किया है। अब इसमें मैं थोड़े थोड़े बैचेस में पानी ऐड करूंगी और बिल्कुल स्मूथ लम्प फ्री कंसिस्टेंसी का बैटर रेडी कर लेंगे। मैंने इसका बैटर रेडी करने के लिए नॉर्मल पानी लिया है। जब ये बिल्कुल स्मूथ लम्प फ्री कंसिस्टेंसी में आ जाएगा तब किसी भी विस्क या फिर हाथ से एक ही डायरेक्शन में चार से पाँच मिनट अच्छे से फेंट लेना है। जितनी ज़्यादा प्रॉपर तरीके से ये फेंटा हुआ होगा उतने ही अच्छे ये रिजल्ट देगा और हमारी dahi phulki बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और लाइट बनकर तैयार होगी। विस्क से ये अच्छे से नहीं फेंट पा रहा था तो मैं अब हाथ का यूज़ कर रही हूँ और इसको चार से पाँच मिनट अच्छे से फेंट लूँगी एक ही डायरेक्शन में। तो बस इसको हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने पहले से ऑयल को गर्म होने रख दिया था। ऑयल को मैंने हाई फ्लेम पर मीडियम हॉट कर लिया है। इसमें मैं एक एक करके छोटे छोटे पोर्शन में बैटर ऐड कर रही हूँ। इसका साइज़ हमें बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है क्योंकि दही में जाने के बाद ये और ज़्यादा फूल जाती हैं। बस इसमें बैटर को ऐड करने के बाद मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम पर कर दिया है। बस इसको अब लो टू मीडियम फ्लेम पर चारों तरफ से फ्लिप करते हुए अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेना है।
अब हमारी फ्राई की हुई फुल्कियाँ हम दही में ऐड कर देंगे। तो बस मैंने यहाँ पर दोनों बाउल में फुल्कियों को ड्रॉप कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से डिप कर देंगे इसमें। अब फुल्कियों को दही में इसी तरह से डिप रहने देंगे 10 से 12 मिनट के लिए, जिससे फुल्कियों में दही का अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा और दही अच्छे से ही अब्जॉर्ब कर लेंगी। जब तक दूसरी तरफ हम इसके लिए तड़का रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक पैन में दो टेबल स्पून ऑयल को गर्म कर लिया है। अब मैंने इसमें एक टीस्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। एक छोटे साइज़ की प्याज को मैंने स्लाइस कट करके इसमें ऐड किया है। दो पिंच हींग ऐड करी है मैंने इसमें। इसी के साथ मैंने इसमें 10 से 12 करी पत्ते और दो लाल मिर्चें ऐड कर दी हैं। इसको हल्का सा फ्राई करके हमारे तड़के वाले बाउल में इसको ड्रॉप कर देंगे। तो बस यहाँ पर हमारी तड़के वाली dahi phulki रेडी है। दूसरी तरफ हम khatti meethi dahi phulki रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैं इसमें इमली की khatti meethi चटनी ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें ग्रीन चटनी ऐड कर रही हूँ। इमली की khatti meethi चटनी और ग्रीन चटनी की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक आपको दे दूँगी, आप वहाँ पर चेक कर लीजिएगा। तो बस इस तरह से हमारी दोनों ही दही फुल्कियाँ बिल्कुल रेडी हैं। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाती हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेने से आपसे मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियोस मिस नहीं होंगी और आपको मेरी हर अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। और ये कम्प्लीटली फ्री है तो काइंडली इसको जल्दी से प्रेस कर लीजिएगा। Okay, thank you so much for watching my video.